सुना तुम सबने, कल राजकुमारी हिंडु मती का जनम दिन है राजकुमारी को जनम दिन का कुछ दोफा भी तो देना है मैं तो कहता हूँ क्यों न उनसे ही पूछ ले कि उन्हें क्या चाहिए और उन्हें वह ही ला दे नहीं नहीं, ऐसे तो सारा मसा खराब हो जाता है मेरे पास एक आइडिया है, सुना है पहाडी के घने जंगलों के बीच, जंगली मधु मक्हियों के छत्ते हैं अरे हां, मैंने भी उसके बारे में बहुत सुना है, कहते हैं वो शहद पूरी दुन्या का सबसे मीठा और सबसे अच्छा शहद होता है जंगली मधु मक्हियां उन्हें बहुत खास फुलों का रस इखटा करके बनाती है तो फेर देर किस बात की, चलो अभी चलते हैं, चलो मुझे तो डर, नहीं लग रहा है अरे, वहाँ देखो, वो रहा मधु मक्हियों का छत्ता अरे, वो रहा है जन्दिन मुबारक को राजकुमारी जी जन्यवाद मंत्री जी जन्दिन मुबारक राजकुमारी हम आपके लिए कुछ लाए हैं यह क्या है जरा चक्के तो देखे इससे मीठी चीज तो मैंने कभी नहीं खाई साहसी राजकुमारी नीलम की गजब कहानिया राजकुमारी नीलम अपने राजय का असली रूप देखना चाहिए जाती थी तो एक रात भेज बदलकर वो महल से निकल पड़ी और उसका सामना हुआ एक खतरनाक दानव से फिर राजय की गरीब प्रजा में खुशियां बाटी और जब राजकुमारी बन गई रानी तो अपनी इस सूज-भूज से उसने बनाया एक आदर्श राज्य और प अब लिखी जाएगी राजकुमारी इंदू की अजब कहानी ये क्या राजकुमारी इंदू मती वो भी अकेले मैं ये मौका जाने नहीं दूगी एक मिनद राजकुमारी एक खास जादू करना है जिन्जिम हुआ चिम्चुम हुआ बना दे मुझे राजकुमारी और उसको कववा क्या कर रहे हो भीम हां तो तुम हो तो फिर ये राजकुमारी आप ये राज किसी को कवटा नहीं चलने वाला हाँ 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 महराज के नाम पर हम तुम्हें गिरफतार करते हैं हाँ क्या हुआ राजकुमारी मैं बनने चली थी एक सहसी राजकुमारी लेकिन सब गड़बड कर दी राजकुमारी तुम सहसी ही नहीं एक सच्चित दोस्त भी हो सच हाँ केले की कसं राजकुमारी हमारी तरफ से ये छोटा सा नजराना कबूल कीजिए मैं दूर देश का राजकुमार हूं वो तो एक बुरी चुड़ेर के श्राप ने मुझे ऐसा बना दिया ऐसा तो सिर्फ कहानियों में होता है मेरी बात का यकीन कीजिए राजकुमारी एक राजकुमारी यानि कि आप अगर मुझे किस कर देंगी तो श्राप तूट जाएगा और मैं वापस राजकुमार बन जाओंगा मैं तो बताना ही भूल गया कि मुझे किस करने से नेरा श्राप अब तुम पर आ गया है चीलो और बिल्लियों से बच कर रहना राजकुमारी यहां देखो मैं हूँ यहां देखो मेरी मदद करो भीम मैं यहां हूँ नीचे देखो यह मैं ही हूँ मेरा विश्वास करो मेरी मदद करो भीम राजकुमार यहां पर आप सवाल यह है कि राजकुमारी इंडुमती को वापस कैसे बदला जाए अगर राजकुमार का श्राप इंडुमती पर आ गया तो उसी तरह इंडू मती से वापिस राजकुमार पर भी तो ज़रूर जा सकता होगा और इसका क्या किया जाए इसकी सजा यही होगी राज महल अब मैं यही इस राज महल में रहूंगी तो प्रजा अपनी राजा से मिलना चाहती है इसका भी उपाए है पूरी प्रजा इस दुए की सांस लेते ही राज महल की याद बेलकुल खो देगी और राज महल पेड़ों के परदे के पीछे छिप जाएगा इंडुमती से मिलने पी तो जाना है मैं तुम्हे ही बुलाने आ रही थी राज कुमारी इंडुमती से मिलने राज महल जाना है ना यहां तो पाउं तक रखने की जगा नहीं है ऐसा लगता है सदियों से यहां पर कोई आया ही नहीं सब्सक्राइस है हां राज कुमारी का कबरा राज कुमारी को निंद से मैं जगाऊंगा मुझे छोड़ दो मैं सब कुछ पहले जैसा कर दूंगी जब तक यहां सब की नीन खुले तुम यहां से बहुत दूर चली जाओ वरना हु हु झाल झाल